तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, एंशिएंट डेमन जो रहते हैं वो वांग लिंग और वो जो फिजिकल बॉडी थी दोनों को लेकर के ड्रैगन लेक की तरफ बढ़ जाते हैं। अब आगे, अभी जो ड्रैगन लेक का हिस्सा था यहाँ पर बहुत सारे पावरफुल कल्टीवेटर्स कल्टीवेट करते रहते थे और इस लेक के नीचे में एक अलग डायमेंशन था, बेसिकली एक गुफा था, मतलब बाहर से एकदम अलग ही है। और यहाँ पर एक स्टैचू है जो कि एंशिएंट डेमन के जैसा ही दिखता है और स्टैचू के नीचे में एक और लेक जैसा ही है, बट ये लेक में जो पानी है काफ़ी चिपचिपा है और वांगलिंग फिलहाल इसी में कल्टीवेट कर रहा था। आर्मर इसने अभी भी पहन रखा था पर आंखें इसकी बंद थी। और जो बड़े आदमी को इन्होंने पकड़ा था जो कि लिंग टियानहो के जैसा दिखता था, ये भी इसके सामने था। और जब इस बंदे के बॉडी से आर्मर निकला था तो ये गलने लगा था, लेकिन यहाँ पर बैठ करके ये हील कर रहा था। अब वांगलिंग के बॉडी के अंदर वो जो डेविल था उसे तो वांगलिंग सप्रेस कर चुका था एंशिएंट डेमन की मदद से। फिलहाल वो कोमा में था, लेकिन वांगलिंग उसे सप्रेस नहीं करना चाहता था बल्कि उसे डिवोर करना चाहता था। और वांगलिंग को यहाँ पर बैठे हुए महीने बीत चुके थे। अब ये जो डेविल था इसके सोल पर वांगलिंग ने अपनी एक छाप बना दी थी एंशिएंट डेमन की मदद से, लेकिन ये डेविल सच में बहुत पावरफुल था, तो वांगलिंग का जो कंट्रोल था इस पर वो उतना अच्छा अभी भी नहीं था। और वांगलिंग एक दिन आंखें खोलता है, सोचता है यार इस पर मैं अपना इम्प्रिंट तो डाल दिया हूँ, लेकिन फिलहाल मैं इसे डिवोर नहीं कर सकता और अभी कंट्रोल भी नहीं कर सकता। समय आने पर मैं इसे अपने सेकेंड ओरिजिन सोल में बदल दूंगा। और सेकेंड ओरिजिन सोल बनाना बहुत टफ है और असेंडेंट लेवल पे शायद ही कोई ऐसा होगा जिसके पास सेकेंड ओरिजिन सोल होगा। और वांगलिंग ये सब सोचने के बाद ये सोचता है कि जो लिंग टियानो के डिसाइपल्स हैं उनकी स्वॉर्ड एनर्जी इसे इकट्ठा करनी पड़ेगी। अब वांगलिंग इस आर्मर को टच करता है जिसे इसने पहना था और सच में ये काफ़ी पावरफुल था। फिलहाल वांगलिंग एक ब्रेसलेट निकालता है और ये जो आर्मर था उसमें जाकर के मर्ज हो जाता है। अब एंशिएंट डेमन इससे कहते हैं क्या तुम जा रहे हो? ये जो आवाज़ थी वो स्टैचू के अंदर से आ रही थी। और वांगलिंग इनसे कहता है कि आपने मेरी तीन बार मदद की है, मैं इसे याद रखूंगा। और वांगलिंग कहता है कि मैंने जो आपको वादा किया था दस साल पहले मैं उसे पूरा कर दूंगा, पर कुछ और चीज़ों में मुझे आपकी हेल्प चाहिए। अब वांगलिंग जो एंसेस्टर जाओई ने इसे अपना पगोड़ा दिया था उसे निकालता है और बोलता है कि मैं इनको ढूंढना चाहता हूँ, शायद ये यहीं पर हैं। लेकिन जब एंशिएंट डेमन इसे फील करते हैं तो कहते हैं फिलहाल मेरे स्काई डेमन कंट्री में ऐसा कोई बंदा नहीं है, किसी की भी ऑरा मैं फील नहीं कर पा रहा हूँ और डेमन स्पिरिट लैंड काफ़ी बड़ा है, और अगर तुम मेरे लिए कोई दूसरा एंशिएंट डेमन ढूंढ के लाओ जिसे मैं अब्जॉर्ब कर लूँ तो मेरे पावर लौट जाएंगे, तो मैं कर सकता हूँ कुछ। अब वांग लिंग जो दूसरा बंदा था जिसे ये लोग पकड़ के लाए थे बोलता है कि मुझे ये चाहिए। एंशिएंट डेमन बोलते दे दूंगा, लेकिन सौ साल के अंदर तुम्हें मेरे लिए एक एंशिएंट डेमन लाना पड़ेगा। और वांगलिंग एक चीज़ और बोलता है कि मैं एंशिएंट डेमन का इनहेरिटेंस हासिल करना चाहता हूँ, तो उसके लिए भी ये बोलते वो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन पहले तुम मेरे लिए भी तो कुछ कर दो। वांगलिंग मान जाता है पर कहता है यार मैं अकेले कैसे करूँगा एक डेमन को लाना, वो भी आपके लेवल के। अब एंशिएंट डेमन बोलते हैं टेंशन मत लो, हमारा जो स्काई डेमन कंट्री है वो फायर डेमन कंट्री से बैटल करेगा, इसी बहाने तुम्हारी मदद हो जाएगी और तुम्हारा जो अब कद है डेमन एम्परर से भी मेरी नज़र में अब ऊपर है।
फिलहाल वांगलिंग यहाँ से निकल जाता है और ये सोचता है कि ये जो बड़ा वाला बंदा था शायद ये लिंग टियानो से रिलेटेड है कहीं ना कहीं और फ्यूचर में काम आएगा ही। और अब ये बढ़ता है जीशु की तरफ, यानी वो बंदा जिसे इसने मारा था और वो लिंग टियानो का डिसाइपल था। फाइनली ये वहाँ पर पहुँचता है और जीशु का लाश वहीं पे पड़ा हुआ था। पर वांगलिंग से पहले यहाँ पर एक और बंदा पहुँचता है जो कि कीड़ों वगैरह का यूज़ करता है और जीशु के लाश को रखने लगता है। लेकिन जैसे ही इसके ये कीड़े जीशु की बॉडी की तरफ पहुँचते हैं, वहाँ से एक लाइट निकलती है और पूरे ये जो बीटल्स थे वो मारे जाते हैं। अब ये बंदा और एक्साइटेड हो जाता है, यानी इसके लाश में कोई ना कोई ट्रेजर तो है। ये फिर से अपने ऑरा को यूज़ करता है, पर तब भी यहाँ पर वांगलिंग आ चुका था और इसके अटैक को पीछे फेंक देता है और कहता है कि आप मुझे मेरे ब्रदर की बॉडी लेने से क्यों रोक रहे हैं। वांगलिंग देखता है इसकी तरफ कि ये तुम्हारा छोटा भाई है और अब ये बोलता भी है ये बंदा कि हाँ हम हेनयून सेक्ट के हैं, इस बंदे का नाम जाओकू है और मेरा नाम टोंग यून है। और मतलब ये पूरी स्टोरी बना लेता है और चेहरे पर उदासी भी दिखाता है। अब वांगलिंग इसे घूरता है, टोंग यून पीछे हटने लगता है। वांगलिंग अभी भी आर्मर पहन के था, तो ये बंदा अगर ट्राई भी करता है तो वांगलिंग के कल्टीवेशन को ये फील भी नहीं कर पाता है। फिर भी ये सोचता है कि चलो अगर ये बंदा उस लाश के सौ फीट के रेंज में जाएगा तो ये मारा जाएगा और उसके बाद मैं उस ट्रेजर को ले लूँगा और इसका आर्मर भी मेरा होगा। अब वांगलिंग इधर आगे बढ़ता है और जीशु के सौ फीट के एरिया में पहुंच जाता है और जैसे ही पहुंचता है वो गोल्डन लाइट फिर से चमकती है और वांगलिंग की तरफ बढ़ती है। टोंगयुन काफ़ी खुश हो जाता है, पर वांगलिंग को फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि एक जो स्वॉर्ड ऑरा है एक डिसाइपल को मार के पहले भी ले चुका है, तो इसे पता है कि इससे निपटना कैसे है। और ये जीशु के बॉडी के काफ़ी करीब पहुंच जाता है। इधर टोंगयुन समझ चुका था ये यहाँ से भागने को देखता है, पर पीछे से वांगलिंग की आवाज़ आती है, तुम्हें अपने भाई की लाश चाहिए थी ना, कहाँ जा रहे हो? अब टोंगयुन तुरंत ही कहता है अगर आपको पसंद है तो आप ले लो, मुझे अब कुछ नहीं करना है। और ये नई स्टोरी बना देता है कि वैसे भी मेरे छोटे भाई की जो ज़िंदगी थी काफ़ी कठिन थी, अगर ये मरने के बाद आपके काम आ रहा है तो चलता है। फिलहाल वांगलिंग जीशु के फोरहेड पर फोकस करता है जहाँ पर वो स्वॉर्ड ऑरा फिक्स थी, और सेम वही मेथड यूज़ करता है जैसे ओरिजिन फ्लेम, मतलब इस चीज़ को कैसे हासिल करना है। टोंगयुन ये सब चीज़ें देखता है और समझ चुका था यार ये बंदा, इसके पास ओरिजिन फ्लेम है। और जीशु का जो सर था उसे वांगलिंग रिफाइन करने लगता है क्योंकि उसी में स्वॉर्ड ऑरा छिपी रहती है, और वांगलिंग फाइनली उसे डिवोर कर जाता है गोल्डन लाइट को। और उसके बाद जीशु की बॉडी इसकी तरफ फेंक देता है टोंगयुन की तरफ कि ये लो तुम्हारा भाई। टोंगयुन भी अब थैंक्स बोलता है और लाश को लेकर निकल जाता है। अब काफ़ी दूर जाने के बाद ये अपने एक पावर को यूज़ करता है जो कि बादलों के समान थे और जीशु की बॉडी को डिवोर कर जाता है। फिर ये सोचता है यार वो सीनियर बहुत पावरफुल थे लेकिन उनका दिमाग स्लो है, उन्हें सच में लगा कि ये मेरा भाई है। इधर वांगलिंग उस ऑरा को एब्जॉर्ब करने के बाद कल्टीवेट कर रहा था क्योंकि लिंग टियानो की जो स्वॉर्ड एनर्जी है उसे रिफाइन करने में समय लगता है। वांगलिंग को लेकिन इस दौरान जीशु का तलवार भी मिलता है जो कि काफ़ी पावरफुल था। इधर वांगलिंग टियानो को याद करता है कि एक दिन मैं वांगलिंग तुम्हारे बारहों तलवार ले लूंगा तो तुम्हें कैसा लगेगा। और फिलहाल तलवार को भी वांगलिंग अपने डिवाइन सेंस से इम्प्रिंट कर देता है। तो फिलहाल यहाँ पर भी एक महीने बीत जाते हैं और वांगलिंग स्वॉर्ड एनर्जी को पूरी तरह से अपना बना चुका था।
मोयांग को जो इसने मारा था, यानी कि वो जो पहला डिसाइपल था लिंग टियानो का, उसके केस में थोड़ा आसान था। वांगलिंग के केस में कुछ चीज़ें और अलग थी कि जैसे ये स्वर्ण एनर्जी को यूज़ करेगा इसे वापस भी बुला सकता है, ऐसा नहीं कि एक बार यूज़ किया तो वो ख़त्म हो गया। और एक चीज़ और था, जब लिंग टियानो ने अपने सभी डिसाइपल्स को ये ऑरा दी थी स्वर्ण ऑरा, तो अपना डिवाइन सेंस हटा दिया था, क्योंकि नहीं तो उनके डिसाइपल्स कंट्रोल नहीं कर पाते, और अगर उनका डिवाइन सेंस होता तो शायद वांगलिंग रिफाइन भी नहीं कर पाता। और कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो ऑल सीर के मुकाबले लिंग टियानो अपने डिसाइपल्स को ज़्यादा प्यार करते थे। वहीं इधर स्काई डेमन जो कंट्री थी अपने 30 मिलियन सोल्जर्स के साथ फायर डेमन कंट्री पर वॉर डिक्लेयर कर चुकी थी। और इस बैटल में स्काई डेमन कंट्री के आठों कमांडर इन चीफ, आठों वाइस कमांडर इन चीफ सभी वॉर में उतर चुके थे। अब यहाँ पर दो नए वाइस कमांडर इन चीफ थे, एक तो मो लिहाई और दूसरा मो फे। और इवन एम्परर भी इस बार बैटल में उतरे थे। वांगलिंग इधर बाहर आता है क्योंकि कल्टीवेशन के लिए यह अंडरग्राउंड चला गया था और हवा में भी अब ये किलिंग इंटेंट फील कर सकता था। और वांगलिंग समझता है कि एंशिएंट डेमन ने जैसा कहा था कि वो वॉर डिक्लेयर करने वाले हैं तो उन्होंने कर भी दिया, मानना पड़ेगा उन्हें। और वांगलिंग सोचता है कि अब इसे लिंगटियानो के दसों डिसाइपल्स को मारना है, दो को मार चुका है तो दसों की मतलब टोटल बारह स्वॉर्ड एनर्जी इसके पास हो जाएगी और साथ में मारने की वजह से स्लॉटर और भी इसका काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, तो आराम से ये पावरफुल लोगों से बैटल कर पाएगा। और वांगलिंग को याद आता है कि उस मोफे के पीछे दो स्वॉर्ड सेंट के डिसाइपल्स थे, अब फिलहाल उनकी बारी है। और वो मोफे भी थोड़ा अलग है, वांगलिंग को याद आता है, क्योंकि जो इसने वो जेल में बंदा दिखा था जो कि स्लॉटर ऑरा को मास्टर कर रहा था, लेकिन वो फिर गायब हो जा रहा था, वो एकदम मोफे के जैसा ही दिखता था। वांगलिंग इधर पढ़ता है और फाइनली की मुलाकात डेमन एम्परर से होती है। डेमन एम्परर दिखने में काफ़ी यंग थे और ये वही थे जो कि वांगलिंग के साथ नाव पर पूरी रात पिए थे। अब क्योंकि वांगलिंग एसेंडेंट लेवल पे था तब इसे थोड़ा बहुत पावर डेमन एम्परर का समझ में आता है। और डेमन एम्परर इससे कहते भी हैं कि अब तुम्हें पोलाइट होने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी तुम्हारा ओहदा मेरे से बराबर ही हो चुका है, तुम मुझे मेरे नाम गुयुनडुन से बुला सकते हो। फिर ये बोलते हैं कि मुझे ये नहीं समझा कि तुम्हें कैसे पता चला कि मैं डेमन एम्परर हूँ। और वांगलिंग इन्हें बताता है क्योंकि मैं थोड़ा बहुत गेस कर रहा था और आपसे जैसे बोला वो कंफर्म हो गया। इधर वांगलिंग के माइंड में लगातार एक आवाज़ आ रही थी, वो था फर्स्ट डेविल। काफ़ी रेस्पेक्ट से बोल रहा था कि क्या आप मुझे उससे मिलाओगे नहीं, दस साल से मैं उसका वेट कर रहा हूँ। और फाइनली वांगलिंग तलवार निकाल देता है तो जूली को उससे बाहर आता है, तलवार से बाहर खुद बा खुद आ जाता है, मतलब तलवार लेके आगे नहीं बढ़ता है। और ये अपने फॉर्म में आता है, यानी ह्यूमन फॉर्म में, और डेमन एम्परर को देखने लगता है। लेकिन डेमन एम्परर के आसपास उनकी तलवार कहीं दिखती नहीं है। फिर ये सोचता है क्या वो जो लिटिल ब्यूटी थी और मैं क्या एक साथ नहीं रह सकते। वांगलिंग समझ जाता है और डेमन एम्परर से इसका इंट्रोडक्शन कराता है कि ये मेरा स्वॉर्ड स्पिरिट है और आपकी जो स्वॉर्ड स्पिरिट थी उसके साथ इसका थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया था। अब डेमन एम्परर भी कहते हैं कि हाँ मेरी भतीजी एक चीज़ से बहुत ज़्यादा नफरत करती है। और फाइनली इनका तलवार सामने आता है, वहाँ से वो लड़की निकलती है और गुस्से में जू लिगुओ की तरफ देखती है कि ये तुम फिर आ गए, और अपने तलवार से डेविल पे अटैक कर देती है। फर्स्ट डेविल होशियार था, यहाँ पर ये अपने ठरक को नहीं दिखाता है बल्कि वो उदासी वाला भावना दिखाता है कि हमने दस साल से एक दूसरे को नहीं देखा और तुम ऐसी बातें कर रही हो। अब डेमन एम्परर कुछ कर नहीं रहे थे और जू लिगुओ ऐसे ही खड़ा था, तो वांगलिंग बीच में अपनी ऑरा यूज करता है। अब ये लड़की इससे भी पहचान जाती है कि वो तुम ही थे जो जेल में वो कांड किए थे, मतलब वो स्लॉटर ऑरा को एब्जॉर्ब कर रहे थे। अब ये लड़की उस तलवार के साथ वांगलिंग पर भी अटैक करने लगती है, पर डेमन एम्परर तलवार को पकड़ लेते हैं और अभी बताते हैं कि ये बेसिकली मेरी भतीजी लगती है, ये मेरे एक फ्रेंड की बेटी है, कुछ रीज़न की वजह से ये स्वॉर्ड स्पिरिट में बदल गई। और डेमन एम्परर इस दौरान बस एक लुक देते हैं जू लीगो की तरफ और वो फील करता है अलग लेवल का प्रेशर, और वांगलिंग भी इनके ऑरा फील करता है, ये आराम से एसेंडेंट के लेट फेज में तो है। वांगलिंग तुरंत ही फर्स्ट डेविल को बैग के अंदर डाल देता है और फाइनली बात बदलता है कि मैं आपसे ये पूछने आया था कि डेमन जनरल मोफे कहाँ पर है, और ये बताते हैं कि फिलहाल वो वाइस कमांडर इन चीफ बन चुका है और जो हेवन कमांडर इन चीफ है उनके साथ वो एक आर्मी को लीड कर रहा है और सोनटागो सिटी जा रहा है फायर डेमन कंट्री के। और मैंने ये अनाउंस कर दिया है सभी को कि आप हमारे एंसेस्टर के मैसेंजर बन चुके हो, तो वैसे भी अब आपको कोई रोकेगा नहीं और आप even heaven commander in chief को भी ऑर्डर दे सकते हो। फिलहाल ये वांगलिंग को एक जेड भी देते हैं और वांगलिंग यहाँ से निकल जाता है। अब जो डेमन एम्परर थे वांगलिंग के जाने के बाद कहते हैं क्योंकि तुम जिथर म्यूजिक वही सुन रहे थे तो मैं समझ चुका था कि तुम मेरे जैसे ही बंदे हो, उम्मीद है कि हमारा रिलेशन मेंटेन रहेगा। अब इधर वांगलिंग निकलता है और फर्स्ट डेविल फिर से बोलता है कि मास्टर वो सुंदरी। वांगलिंग इसे समझाता है कि फालतू बात बंद करो। फिलहाल यहाँ पर heaven commander, eternity, desolate commander in chiefs वगैरह को दिखाया जाता है और ये सभी सोनगाटो सिटी की तरफ बढ़ रहे थे, सोंग टाओ सिटी की तरफ, और इनके साथ मोफे भी था। और जिस बीस्ट पे ये बैठ के जा रहा था वो एक यूनिकॉर्न बीस्ट था और उसके ऊपर एक बंदा खड़ा था जिसके पीठ पर एक बड़ा सा तलवार था। इधर अचानक से स्पेस में थोड़ी चेंज होती है और एक डेविल ऑरा चारों तरफ फैलने लगती है। ये कोई और नहीं वांगलिंग था जो कि सीधा मोफे की तरफ बढ़ता है। अब वांगलिंग को आता देख करके मोफे को फर्क नहीं पड़ता है और इसके साथ जो बंदा था फाइनली वो भी आंखें खोल के देखता है। वांगलिंग को देख करके हेवन कमांडर इन चीफ और बाकी जो कमांडर इन चीफ थे वो भी ध्यान से देखते। वांगलिंग सीधा वो टोकन दिखाता है और कहता है कि डेमन एम्परर की तरफ से मुझे आदेश है कि मैं मोफे को मार दूं, तो बाकी लोग बीच में मत आओ। अब इसे देखते ही सभी लोग शांत हो जाते हैं। अब वांगलिंग सीधा फिंगर ऑफ डेथ को निकालता है और मोफे की तरफ बढ़ा देता है। मोफे शांत खड़ा था, पर वो जो मिडिल एज्ड मैन था जिसके पास तलवार थी वो अपने तलवार से वांगलिंग के फिंगर ऑफ डेथ को काउंटर करता है। पर वांगलिंग का अटैक इतना फास्ट था कि वो अचानक से गायब हो जाता है और मोफे को चारों तरफ से घेर लेता है। इधर वांगलिंग आर्मर के पावर को यूज करता है और ये जो मिडिल एज मैन था उस पर अपने डेविलिश फ्लेम से अटैक कर देता है। मिडिल एज मैन हैरान था क्योंकि ये जो मौका था ये लाइफ और डेथ का था, तो ये भी अपना जो स्वॉर्ड एनर्जी था उसे बाहर निकाल लेता है। पर जैसे उसे निकालता है अंडरवर्ल्ड रिवर जमीन से प्रकट होता है और मानो समय फ्रीज हो जाता है थोड़े समय के लिए। और वो बंदा जैसे कि अपने फोरहेड से उस ऑरा को निकाल ही रहा था, वांगलिंग अपने एक ही अटैक से इसे मार देता है, इसके सर को निकालता है, इसके तलवार को लेता है और यहाँ से निकल जाता है। ये सब काफी फास्ट हुआ था। अब ये जो मिडिल एज मैन था इसका नाम था हाइजू। वांगलिंग इसका ओरिजिन सोल को भी सील कर देता है क्योंकि इस बंदे का भी पावर सोल ट्रांसफॉर्मेशन के लेट फेज में था। और एम्परर का जो जेट था उसे भी ये यहीं पर छोड़ देता है क्योंकि इसका काम हो चुका था। तो वांगलिंग इसको ये वाला भी स्वॉर्ड एनर्जी मिल जाता है और इसके माइंड पर ये अपने सोल स्पेल को यूज़ करता है, सर्चिंग वाला, ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन इसे चाहिए उसे मिल सके। और हर हाइजू के ओरिजिन सोल को ये एक प्राइमरी सोल बना लेता है। और इसे एक और इन्फॉर्मेशन मिला था कि इन्हें एक बंदा प्रोटेक्ट कर रहा है जिसका नाम ग्रीड है। लेकिन मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैंने इस बंदे को देखा है कहीं ना कहीं, पर कहाँ देखा है मुझे नहीं पता। और जैसा कि इसे इन्फॉर्मेशन मिला था इस बंदे का जो पावर लेवल है वो एसेंडेंट से भी ऊपर है, इल्यूजनरी यिन लेवल पे है, यानी सेटुनॉन के जो यांग स्टेज है उससे बस एक स्टेज नीचे। अब वांगलिंग को जैसे सिटू की याद आती है, इसके पास में एक जेड था तो उससे ये टच करके देखता है क्योंकि उसमें बहुत सारे इमेजेस बने हुए थे जिसने सेटुनान की बॉडी पर अटैक किया था बहुत पहले, दस हजार साल पहले। सीटू ने ऐसे ही दिया था कि जब भी अगर तुम्हें इन बंदों में से कोई भी मिले तो मुझे बस बता देना, तुम मत करना कुछ। और वांगलिंग को भी ऐसा नहीं लगा था कि वो उन बंदों में से किसी एक से मिल सकता है क्योंकि ग्रिड सेटुनान का दुश्मन था। तो वांगलिंग को यह भी समझ में आ जाता है कि यानी कि ग्रिड को हेवन डिफाइंग बीड के बारे में भी पता होगा। और वांगलिंग जानता था हेवन डिफाइंग बीड काफ़ी पावरफुल है, उसका बस एक ही एलिमेंट बाकी है और वो है मेटल एलिमेंट। बहुत प्रयास करने के बाद भी ये पूरा नहीं हो पाया था। और वांगलिंग सोचता है यार ये आइटम के पीछे इतने लोग क्यों हैं, इसमें बस टाइम स्लो हो जाता है, बाकी तो मुझे कुछ वैसा दिखा नहीं। फिलहाल इन्फॉर्मेशन के हिसाब से हाइजू जो था उसके माइंड में जो मिला था कि ग्रीड फिलहाल फायर डेमन कंट्री में था और उसे कुछ सीक्रेट पता चला था दस साल पहले, और ये शायद वहाँ पे हो भी सकता है, यानी कि फायर कंट्री में हो सकता है। और जीशु को जब इसने मारा था तो जीशु भी फायर कंट्री की तरफ ही बढ़ रहा था और अभी ये बंदा भी फायर कंट्री की तरफ ही बढ़ रहा था। अब वांगलिंग ये सोचता है कि ग्रीड करना क्या चाहता है, उसे मिला क्या है। अब वांगलिंग सोचता है फिलहाल ये सब छोड़ो और मैं बैटल करता हूँ और स्लॉटर ऑरा को ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठा करता हूँ। तो वांगलिंग फिलहाल फायर डेमन कंट्री की तरफ नहीं बढ़ता है, ये चला जाता है सोल रिफाइनिंग ट्राइब को, जिससे कि इसने खुद बनाया था। आने के बाद ये थर्टीन और ओयांग हुआ से मिलता है। अब यहाँ पे जो लोग थे वो दस हज़ार से ज़्यादा हो चुके थे वांगलिंग फिलहाल यहाँ के जो भी लोग थे उनके अंदर अपने स्लॉटर ऑरा को मिक्स कर देता है, ताकि अगर ये जितने लोगों को मारेंगे इनका जो लाइफ सील है वो स्ट्रांग होगा, तो अगर बैटल खतरनाक भी हुआ तो ये खुद को बचा पाएंगे। और वांगलिंग इन्हें बैटल में इन्वॉल्व नहीं करता है, बस ये इतना कहता है कि आसपास बैटल लड़ो और जितना मार सकते हो मारो। और वैसे भी यार बैटल में दस मिलियन से ज़्यादा लोग हैं तो उसमें दस हज़ार लोग नहीं भी रहे तो क्या ही फ़र्क पड़ता है। इधर वांगलिंग तीन महीने का समय इसी विलेज में बिताता है और यहाँ पर आसपास में जो तीन ट्राइब्स थे उन्हें भी ये लोग हरा चुके थे। और फिलहाल वांगलिंग इन लोगों का जो सिटी था इससे ही शिफ्ट कर देता है। जो डेविल टावर था जहाँ पर इसने एक बैटल लड़ा था, वहाँ पर ये एक नया एरिया बसाते हैं और ट्राइब के लोग भी सेटल हो जाते हैं। और पलक झपकते दस साल और बीत जाते हैं। वांगलिंग दस साल तक पूरा इस टावर में ही रहता है और वहीं स्काई डेमन कंट्री और फायर डेमन कंट्री का बैटल लगातार चल रहा था, क्योंकि इतने बड़े बैटल में दस साल कुछ नहीं है। और इन दस सालों में जो वांगलिंग का ये सोल रिफाइनिंग ट्राइब था ये पहले से काफ़ी स्ट्रांग हो चुका था। और इन दस सालों में वो जो डेविल की ऑरा थी वांगलिंग की बॉडी में, उस पर ये लगातार अपना छाप बना रहा था, क्योंकि सौ साल का समय इसे एंशिएंट डेमन ने दिया था, पर उसके पहले इसे स्ट्रांग तो बनना पड़ेगा ताकि ये वो काम कर पाए। ट्राइब के लोग भी काफ़ी स्ट्रांग हो चुके थे, लगातार लोगों को मारने की वजह से इनकी भी स्लॉटर ऑरा बढ़ते जा रही थी और कहीं ना कहीं से वांगलिंग को भी फायदा हो रहा था। अब समय मिलता है वांगलिंग को तो ये याओ जिक्जियो को बाहर निकालता है और अब ये इससे पूछता है क्या तुमने अपना डिसीजन बना लिया है। याओ जिक्जियो इस समय नग्न नहीं थी, बल्कि इसने एक ब्लू रंग का कपड़ा पहना था और ये वांगलिंग की तरफ देखकर कहती है कि तुम सोच क्या रहे हो, दस सालों में मैं तुम्हें हर एक चीज़ बता चुकी हूँ, तुम्हें और क्या जानना है। क्योंकि इन दस सालों में जब से वांगलिंग इस टावर में है इसने याओ जिक्जियो को बहुत बार पूछा था। याओ जिक्जियो समझदार थी तो ये जो अपना नफरत था दिल में छिपा के रखी थी और इतना तो समझ गई थी कि ये बंदा एकदम हार्टलेस है। अब वांगलिंग इससे पूछता है कि तुमने कुछ दिन पहले मुझे बताया था कि ये Celestial Emperor का केव है और टोटल चार और ऐसे केव हैं, तुम्हें ये सब कैसे पता चला। याओ जिक्जियो नहीं बताना चाहती थी। अब जिक्जियो कहती है ठीक है मैं तुम्हें बता दूंगी, पर अपने डाओ हार्ट की कसम खाओ कि उसके बाद तुम मुझे यहाँ से जाने दोगे। वांगलिंग कहता है देखो तुम बार्गेन तो नहीं कर सकती। फाइनली ये बताती है कि देखो मेरे फादर ने मुझे बताया था और उन्होंने, उन्होंने मुझे ये भी कहा था कि मैं तुमसे इन्वॉल्व ना हूँ, पर मुझे समझ में नहीं आया था कि वो तुमसे इतना क्यों चौकन्ने थे, पर अब मुझे समझ चुका है। अब ये बताती कि टोटल चार केव है, मेरे पिताजी ने बताया था, बहुत पुरानी बात है, मेरे पिताजी लिंगटियान हो, ऑल सीड और कुछ लोग और आए थे, उन्हें इस सीक्रेट के बारे में पता चला था कि ये जो पूरा डेमन स्पिरिट लैंड है ये बेसिकली Celestial Emperor का गुफा है और तुम सोच भी नहीं सकते टोटल पांच गुफा है, चार फेक हैं और एक रियल है। वांगलिंग कहता है मतलब जिस गुफा में हम लोग गए थे वो फेक था। ये हाँ में सर हिलाती है, लेकिन ये भी कहती है कि हर एक गुफा में कुछ ना कुछ ट्रेजर्स तो हैं ही, अब ओरिजिनल वाला तो अलग बात है, वहाँ पर आज तक कोई पहुँच ही नहीं पाया। फिर ये बताती है कि तुम ये भी नहीं समझ पाए वो जो चार गुफा हैं वही वो रास्ते हैं, मतलब बिना उनके तुम मेन गुफा में नहीं जा सकते। और वो जो गुफा है वो किसी और का नहीं, सबसे strongest celestial emperor king Lin का है। उसके पहले मतलब जब तक सेलेस्टियल रियल्म था कहा यह भी जाता है कि जब सेलेस्टियल रियल में अटैक हुआ था, मतलब वो कोलैप्स कर गया था, तो अभी एम्परर किंगलिंग जिंदा थे, इंजर्ड हुए थे पर वो बच गए थे। और जितना हमको पता है, मतलब मेरे पिताजी ने बताया, शायद वो जो पांचवा गुफा है उसमें वो रेस्ट कर रहे हैं, वो कल्टीवेट कर रहे हैं। बट ये सब चीज़ें सभी को पता चल चुकी हैं, यानी ऑलसीर वगैरह को, इसीलिए ये लोग वहाँ जाना चाहते हैं। वांगलिंग को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, बस ये अपनी आंखों को थोड़ा सिकोड़ता है, क्योंकि जिग्जियो को ये लगा था कि वांगलिंग एकदम अनकंट्रोल हो जाएगा ये सब चीज़ें सुन के। वांगलिंग को याद आता है कि जब ये उस फेक गुफा में गया था तो उसे एक आवाज़ सुनने को मिली थी कि मैं किंगलिन हूँ। अब वांगलिंग सोचना शुरू करता है कि यार ये ये जगह कैसी है, क्योंकि यहाँ पर एंशिएंट डेमन्स हैं, स्कैटर्ड डेविल्स हैं। डेविल्स मतलब जो अभी वांगलिंग एब्जॉर्ब कर रहा था। एंशिएंट डेमन को नौ भागों में बांट दिया गया है, तो वो एक दूसरे के साथ फ्यूज भी नहीं हो सकते। स्कैटर्ड डेविल्स के बारे में इसे ज़्यादा नहीं पता है। कहा यह जाता है कि एंशिएंट डेविल के नीचे के अंदर का ये बंदा है, यानी क्या यहाँ पर एक एंशिएंट डेविल भी हो सकता है। अब ये लड़की एक चीज़ और बताती है कि उस समय की बात है तो टोटल तीन गुफा इन लोगों को पता था और एक ओरिजिनल गुफा, यानी तीन फेक गुफा और एक ओरिजिनल गुफा। तो ऑलसीर ने एक ले लिया, एक लिंग टियानहो ने ले लिया और एक क्लाउड सेलेस्टियल कपल है उन्होंने ले लिया। मेरे पिताजी का कल्टीवेशन थोड़ा नीचे था तो उन्हें कुछ नहीं मिला, बट मेरे पिताजी का नसीब अच्छा था, उन्हें ये चौथा गुफा मिल गया फेक वाला। अब क्लाउड सेलेस्टियल कपल का नाम वांगलिंग पहली बार सुनता है। यह बताती है कि ये जो क्लाउड सेलेस्टियल कपल है वो एक फेक गुफा में लंबे समय तक कल्टीवेट किए, उनका कोई जगह नहीं है, इसलिए लोग उन्हें ज़्यादा नहीं जानते। अब वांगलिंग कहता है मतलब तुम्हारे पिताजी इधर आते ही होंगे, पर याओ जिग्जियो ज़्यादा रिएक्ट नहीं करती है। वांगलिंग ये कहता है कि मुझे जितना समझ में आ रहा है दस हज़ार सालों में तुम्हारे पिताजी यानी कि ब्लड एंसेस्टर कुछ कारण की वजह से शायद नहीं आ पाए, इसलिए तुम आई थी और तुम इसलिए गुफा में एंटर करना चाहते थे क्योंकि तुम्हारे पिताजी एंटर नहीं कर पाए थे और तुम कहीं ना कहीं तैयारी कर रही थी तुम्हारे पिताजी को अंदर कैसे लाना है, मतलब जब वो दो तीन सौ साल बाद सभी लोग आएंगे तो। याओ जिग्जियो स्माइल करती है और कहती है कि तुम सच में बहुत स्मार्ट हो, मेरे पिताजी ही नहीं बल्कि तुम्हारे टीचर यानी ऑल सीर लू लिंग टियान हो और बाकी भी जो पावरफुल लोग हैं वो भी आएंगे। वांगलिंग कहता है क्या इसका कारण वो तो नहीं जो गोल्डन टोकन दिखा था उस टाइड के समय, मतलब जब ये गुफा खुलने वाला था, ये लोग एंटर करने वाले थे तो एक टोकन दिखा था। जिग्जियो हैरान थी कि यार इस बंदे को सब पता है, ये बंदा कुछ ज़्यादा ही होशियार है, इसके क्वेश्चन सिंपल लगते हैं पर भाई क्या बंदा ही है, और ये सवाल एकदम सिंपल पूछ रहा है लेकिन इसको जो पूछना है वो मैं बता पा रही हूँ, मतलब ये क्या पूछना चाहता है इसे सब पता है, और अगर मैं झूठ बोली तो ये पकड़ भी लेगा ये बंदा। इसीलिए मैं कहता हूँ गाइस कि वांगलिंग से होशियार और वांगलिंग से खतरनाक बस मैं ही हूँ, बाकी इस दुनिया में कोई नहीं है। अब याओ जिग्जियो ये अपने मुंडी को नीचे कर लेती है, वांगलिंग से आई कांटेक्ट करना नहीं चाहती थी और फाइनली बोलती है मुंडी नीचे करके कि वो जो टोकन तुमने देखा था उसे किंग लिन का सेलेस्टियल टोकन कहा जाता है, उसी के थ्रू हम फेक केव को और रियल केव को कनेक्ट कर पाएंगे। मतलब वो बेसिकली एक तरह से चाबी है। तो जैसे ये चार गुफा के चार टोकन है और वो फाइनल टोकन, बिना इन चारों टोकन को एक्टिवेट किए हुए हम आखिरी टोकन को यूज़ नहीं कर पाएंगे। वांगलिंग कहता है, मतलब ऑल सीर को ये लगता है कि तीन ही टोकन इन्हें खोलने हैं और चौथा रियल है, बट चौथा ब्लड एंसेस्टर के पास है, वो किसी को नहीं पता है। याओ जिक्सियो हाँ में सर हिलाती है और वांगलिंग ये समझता है कि ब्लड एंसेस्टर भी काफ़ी होशियार है। अब वांगलिंग पूछता है कि वो टोकन जब वो उस एबिस में एंटर कर गया था तो अब कहाँ होगा इस डेमन लैंड में? याओ जिक्सियो बताती है टाइडल एबिस, जो कि फायर डेमन कंट्री में है। वांगलिंग अब कुछ नहीं पूछता है, फिलहाल ये याओ जिक्सियो को फिर से सील कर देता है और ये सोचता है कि यार मेरा कल्टीवेशन काफ़ी लो है, इवन ऑल सीर वगैरह भी आने वाले हैं, लेकिन ये ऑल सीर मुझे यहाँ पर क्यों भेजना चाहते थे, मतलब इस डेमन लैंड में कुछ तो बात है। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर करें।